बिग बॉस 13 एपिसोड 1 से मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ, तो सारे ही एपिसोड्स आपको मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। अगर आपने नहीं देखे हैं तो sidnaaz का सफ़र प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पर, वहाँ जाकर आप सारे ही एपिसोड्स देख सकते हो। इस वीडियो के एंड पर भी मैं वो प्लेलिस्ट लगा दूँगी। तो आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ एपिसोड 31 का पार्ट 2। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए, और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पे अब स्टार्ट होने वाला है बोरी वाला टास्क, जिसमें असली रंग नज़र आएंगे यार। दोस्ती के नाम पर कौन क्या कर रहा है सब कुछ देखने को मिलेगा, और किस तरह से सिद्धार्थ और शहनाज में सभी लोग वाइल्ड कार्ड्स और पुराने लोग मिलकर दूरियां लाने की सोच रहे हैं, दूरियां लाने की कोशिश कर रहे हैं। सब कुछ इस एपिसोड में, इस टास्क में नज़र आ जाएगा। यहाँ पर दो टीम्स बन चुकी है, एक पारस की टीम है और एक आसिम की टीम है, और ये दोनों संचालक भी होंगे, मतलब अपनी अपनी टीम्स के लीडर भी होंगे। आसिम की टीम में सिद्धार्थ, Arti, हिमांशी और शेफाली, और पारस की टीम में है माहिरा, तहसीन, शहनाज, अरहान, खेसारी। यहाँ पे ना बिग बॉस भी गेम खेल रहे हैं, शहनाज को दूसरी टीम में डाल दिया जिसमें सिद्धार्थ है उसमें नहीं डाला है। तो ये सब गेम है ना। अब ये लोग जब अलग-अलग टीम से खेलते हैं तो कहीं ना कहीं एक दूसरे के अगेंस्ट दिखते हैं, लेकिन इनकी जो सोच है एक दूसरे के लिए, जो एक दूसरे के लिए फ़िक्र है, वो चीज़ें हमें इस टास्क में नज़र आएगी। लेकिन मैं ये बताना चाहती हूँ कि बिग बॉस के जो घर में है वो लोग तो शहनाज और सिद्धार्थ को दूर करने की ठान ही चुके हैं, खाई लाने की ठान ही चुके हैं, लेकिन बिग बॉस भी ना ऐसे ऐसे टास्क देते हैं और दोनों को अलग-अलग टीम में रख के इन दोनों के बीच में गलत फहमियाँ और भी बढ़ाते हैं। हालांकि इन चीज़ों में कभी कोई कामयाब हो ही नहीं सका, क्योंकि इनका रिश्ता इतना ज़्यादा गहरा है कि इन छोटी-मोटी चीज़ों का उस पर कभी असर नहीं हो सकता। तो यहाँ पर अब टास्क की तैयारी हो रही है, पारस अपनी टीम के साथ बात कर रहा है, और पारस की ना सोच यहाँ पे दिखती है कि वो लेडीज़ को, औरतों को कितना ज़्यादा कमज़ोर समझता है, मतलब जेंट्स के साथ उनका कंपेयर कर ही नहीं सकता। और यहाँ पे जब वो अपनी टीम को समझा रहा होता है टास्क के लिए, तो उसका कहना होता है कि हमारी टीम में तो देखो मैन पावर ज़्यादा है, ये लड़कियां तो ऐसे ही है, इनका ये किसी काम की नहीं, जो शहनाज और माहिरा इनकी टीम में लड़कियां हैं। तो यहाँ पे मतलब इसकी सोच नज़र आती है कि ये कितना घटिया है और ख़ुद को मामाज बॉय बोलता है। तो यार किस मुंह से मामाज बॉय बोलता है, तुम्हारी सोच तो औरतों को लेके इतनी घटिया है और वो हमेशा ऐसे नज़र आती है। दूसरी ओर सिद्धार्थ और उसकी टीम, यहाँ पर संचालक कह लें या टीम का लीडर कह लें, वो आसिम बना है। लेकिन यहाँ पे ना टास्क को अच्छे से समझना, हैंडल करना आसिम के बस की बात नहीं है। यहाँ पे वो सिद्धार्थ आता है और सब चीज़ों को समझाता है कि हम ऐसे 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 करेंगे। अब टास्क होता है स्टार्ट, लेकिन सिद्धार्थ ना भाऊ को कुछ समझाना चाहता है, वो भाऊ को थोड़ा सा अलग ले जाकर और टास्क के बारे में समझाता है। तो आसिम इतनी ज़्यादा गंदे तरीके से बोलता है, ओए हेलो यही बात करो, ओए हेलो यही बात करो।
मतलब यार ये क्या तमीज़ है, जब तक तुम सिद्धार्थ के अंडर होकर खेल रहे थे तुम्हें पता था इस गेम का तुम्हें नहीं पता है, सिद्धार्थ तुम्हें बचाएगा, आगे लेके जाएगा, तब तक तो तुम इस तरह की टोन में बात नहीं कर रहे थे। और आज अचानक जब तुम्हें पावर मिल गई है, तुम इस टीम के लीडर बन चुके हो, तो तुम इस तरीके से बात कर रहे हो, तो ये असलियत बताती है। एक तरफ Arti को पावर मिली है, वो कैप्टन बनी है, और दूसरी तरफ आसिम को पावर मिली है, वो इस टीम का लीडर बना है Task में। तो दोनों ही अपनी इस पावर के घमंड में चूर हो चुके हैं और जिस तरीके से इनका बात करने का तरीका है ना, वो चीज़ें यहाँ पे दिखाता है। अब सिद्धार्थ का जो ये रहता है ना कि अगर टीम में कोई बात है तो वो इस तरह से बातें बाहर नहीं आना चाहिए। सिद्धार्थ को ये लगता है कि लोगों को हंसने का मौका नहीं मिलना चाहिए। एक टीम को ना सिद्धार्थ बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करके रखना चाहता है। उसे लगता है कि अगर तुम्हारे दिल में कोई बात है तो तुम धीरे से अलग से चलकर बोल सकते हो, लेकिन यहाँ पर ना आसिम बहुत चिल्ला के बोलता है और सबके सामने बोलता है। अब पहली बार तो सिद्धार्थ थोड़ा सा इग्नोर करता है, उसके बाद Task तो अब स्टार्ट हो चुका है, दोनों टीम को अपनी अपनी बोरियों को संभालना है, रक्षा करनी है, मतलब चोरी भी हो सकती है यहाँ पर, तो प्रोटेक्ट करना है बोरी को। तो भाऊ और सिद्धार्थ प्रोटेक्ट कर रहे हैं बोरियों को, लेकिन भाऊ को ना फिर से कोई चीज़ समझ में नहीं आती, तो सिद्धार्थ साइड पे ले जाके समझाना चाहते हैं, क्योंकि दूसरी टीम के सामने सिद्धार्थ नहीं समझा सकता ना उसकी स्ट्रेटजी, तो साइड पे ले जाके समझाना चाहता है। तो आसिम इतने में फिर से चिल्लाता है, भाई आसिम भी तो प्रोटेक्ट कर सकता है ना बोरियों को, ज़रूरी है कि सिद्धार्थ और भाऊ ही प्रोटेक्ट करें, और अगर उन्हें कोई बात करनी है तो आसिम को थोड़ी सी देर संभालना चाहिए, लेकिन नहीं, इतनी समझ आसिम में नहीं है। आसिम दोबारा चिल्लाता है, सिद्धार्थ सुनना यार, why are you going there, इधर ही बात करो, इधर ही बात करो, सुनना यार, तू ऐसा मत कर। तो सिद्धार्थ फिर जाता है आसिम के पास और उससे कहता है कि तू इतना डर क्यों रहा है, अगर वो लोग यहाँ से उठाएंगे तो मैं पूरी की पूरी बोरियां उठा के अपनी तरफ रख लूँगा, तो चिल कर यार। बस सिद्धार्थ को यह रहता है कि यार टीम की बातें बाहर ना आए, सिद्धार्थ इस चीज़ से बिल्कुल कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता। और दूसरी तरफ ये सारी चीज़ें देखकर पारस हंस भी रहा होता है, जिस पर सिद्धार्थ को मतलब बहुत ज़्यादा चिढ़ होती है। उसके बाद Arti भी चालू हो जाती है, तो सिद्धार्थ कहता है कि चुप हो जा यार। तो Arti कहती नहीं मैं तो बात ही कर रही हूँ ना, मैं तो बोल ही रही हूँ, क्या मैं बोल नहीं सकती? तो सिद्धार्थ कहता है चलो फिर ठीक है, तुम शेडो मत बनो, इंडिपेंडेंट रहो और खेलो अपना, चलो ठीक है, चलो ठीक है। तो सिद्धार्थ मतलब कहता है कि अगर मैं बोल रहा हूँ तो कुछ सोच कर ही बोल रहा हूँ, इसलिए चुप हो जाओ। लेकिन यहाँ पर Arti और जो आसिम है दोनों अपनी पावर दिखा रहे थे। ये दोनों वैसे तो हमेशा सिद्धार्थ की बात माना करते थे, सिद्धार्थ की हर हर बात उनको सही लगती थी क्योंकि वो इनके फेवर में होती थी, लेकिन आज जब दोनों को पावर मिल चुकी है तो उन्हें सिद्धार्थ की बात नहीं माननी। ये दिखाता है कि यार ये दोनों किस औकात के हैं और ये दोनों कभी भी दोस्ती के लायक नहीं है। यहाँ पर मतलब की दोस्ती है और मतलब की दोस्ती चली आ रही है। और एक बात और मैं आपको बता दूं कि सिद्धार्थ को फीवर भी है, वो मेंटली स्ट्रेस में है क्योंकि शहनाज उससे दूर है और शहनाज से दूरी सिद्धार्थ को बर्दाश्त नहीं होती। और जब मेंटली हम परेशान होते हैं ना, कहीं ना कहीं फिजिकली उसका असर होता ही है। अब टास्क समाप्त हो जाता है और ट्रक में सारी बोरियां लोड कर दी जाती है। अब बोरियों को काउंट करने की बारी आती है। इतने में शहनाज आती है और वो अपना एक प्यारा सा डायलॉग बोलती है। शहनाज कहती है, आज मुझको सारे विलन क्यों लग रहे हैं, मैंने तो अपनी सोच कभी नहीं बदली, आज मुझे सब विलन क्यों लग रहे हैं। तो सिद्धार्थ उसे अपने पे ले लेता है। बट मुझे नहीं लगता कि ये विलन वाली बात शहनाज ने सिद्धार्थ के लिए बोली होगी, मुझे लगता है उसने आसिम के लिए बोली होगी, क्योंकि आसिम सिद्धार्थ की हर बात को टारगेट कर रहा था, उसके अगेंस्ट जाने की कोशिश कर रहा था, अपने आप को लीडर बना रहा था। तो मुझे ऐसा लगता है कि शहनाज ने ये लाइन ना आसिम के लिए बोली होगी। आपको क्या लगता है गाइज, मुझे comment में ज़रूर बताइएगा। फिर सिद्धार्थ कहता है कि अब तो तुझ तू दूसरी टीम में है तो तुझे वो लोग हीरो लगेंगे और हमारी टीम में नहीं है तो हम तो तुझे विलन नज़र आएंगे। फिर शहनाज कहती है, अपनी फीलिंग की बात करती है। शहनाज कहती है कि फीलिंग भी समझनी चाहिए फ्रेंड की, फ्रेंड को ऐसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो शहनाज के दिल में ना बस यही बात है कि मुझे मेरी टीम और ख़ासकर सिद्धार्थ क्यों इग्नोर कर रहे हैं, क्योंकि नए लोग आ चुके हैं इसलिए। और नए लोग आए तो उनकी तो यही स्ट्रेटजी है ना कि शहनाज को सिद्धार्थ से दूर करना, क्योंकि सबको पता है यार कि ये दोनों सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हैं और टास्क जिस तरह से इन दोनों को समझ में आता है वैसे कभी कोई समझ नहीं सकता। अब एक कन्वर्सेशन दिखाई जाती है, आसिम और सिद्धार्थ बैठे होते हैं वीवो ब्लू सोफे पर। तो आसिम सिद्धार्थ को कहता है कि भाई तुझ में तमीज़ बिल्कुल नहीं है, भाई बिल्कुल तमीज़ नहीं। तो सिद्धार्थ कहता है कि अच्छा तो सारी तुझ में होगी। तो आसिम कहता है देख मेरी बात सुन, तू मेरी भी इज्जत है जो तू नहीं करता है। तो सिद्धार्थ मतलब चिढ़ जाता है यार इस चीज़ से, वो कहता है ठीक है ठीक है, फ्लाई सोलो फ्लाई सोलो, और वहाँ से चला जाता है। अब आसिम को लगता है कि यार सिद्धार्थ तो नाराज़ हो गया, क्योंकि सिद्धार्थ के बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ, सिद्धार्थ जैसा गेम में सोचता है वैसा मैं नहीं सोच सकता और अभी मुझे सिद्धार्थ की ज़रूरत है, सिद्धार्थ को ऐसा रूठा हुआ अभी आसिम नहीं देख सकता, ये उसकी स्ट्रेटजी में शामिल है। उसके बाद एक कन्वर्सेशन दिखाई जाती है आरती और आसिम की। ये दोनों ना अपने आप में ही खिचड़ियाँ पका रहे हैं, क्योंकि इन दोनों को अभी पावर मिली हुई है तो इनको तो जैसे हक मिल चुका है कि वो सिद्धार्थ को गलत साबित करें। एक तो शहनाज को दूर कर चुके हैं सिद्धार्थ से अभी के लिए, बाद में तो उन दोनों का मिलन होना तय है, लेकिन अभी दूरी बनाने की कोशिश कर रहे हैं सिद्धार्थ और शहनाज के बीच में। ये एक इनकी स्ट्रेटजी है ही सही। और सिद्धार्थ को ना इस तरह से चीज़ें कर रहे हैं कि हम में भी पावर है, हमारी भी इज्जत है, तो भाई टीम है और सिद्धार्थ अपनी टीम को लेके चलता है, तो इसमें तुम्हें प्रॉब्लम क्या है। लेकिन तुम लोग सिद्धार्थ और शहनाज की सोच तक कभी सोच ही नहीं सकते। तो यहाँ पे दोनों की बात हो रही होती है।
Arti अपना गाना गाती है, मुझे बुरा लगा, मुझे शैडो बोला, इंडिपेंडेंट बोला, आसिम तुझे तेरी माँ की कसम, क्या उसने मुझे गलत नहीं बोला? यार ये बात बात पे माँ की कसम क्यों दे देती है? फिर आसिम तो खैर उसकी बात को इग्नोर करता है और आता है सिद्धार्थ के पास और उसे हक करने की कोशिश करता है। फिर आसिम कहता है रिलैक्स कर, रिलैक्स कर। फिर सिद्धार्थ बोलता है मैंने दस बार बोला है कि सामान चोरी नहीं होगा, बोरी चोरी नहीं होगी। तो आसिम कहता है कि लेकिन तू वहाँ से गया ना तो वो लोग चोरी का प्लान बना रहे थे। तो सिद्धार्थ कहते कि भाई अगर वो करते ना मैं उनका पूरा उठा लेता, सारी बोरियां उठा के अपनी तरफ ले आता, तू इतना इनसिक्योर क्यों है, मैंने बोला ना कि ये सब नहीं होगी। तो फिर आसिम को रखता है चल ठीक है ठीक है, रिलैक्स कर रिलैक्स कर। मतलब उसे अभी दोस्ती करनी है सिद्धार्थ से, क्योंकि उसे दोस्ती की अभी ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा मतलब ही है यार आसिम और Arti, जो कि इस Task में नज़र आने लगे हैं और धीरे-धीरे इनके पत्ते और भी ज़्यादा ओपन होंगे। अब अगर हम Task की बात करें तो सिद्धार्थ वाली टीम जीत जाती है ऑब्वियसली। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि शहनाज जब पारस वाली टीम की तरफ से खेल रही है अभी, तो शहनाज ने बोला भी था कि यार मुझे लग रहा है कि अपने पास ना कम डब्बे हैं, कम बोरियाँ हैं। तो पारस उसकी बात को इग्नोर करता है। पारस कहता है नहीं नहीं बहुत ज़्यादा है, मैं तो बोलता हूँ कि बहुत ज़्यादा है हमारी, लेकिन शहनाज इतनी ज़्यादा स्मार्ट है ना, जो दिमाग इन लोगों में तो है ही नहीं पारस वाली टीम में। तो शहनाज की कही हुई बात यहाँ पे सच साबित हुई। शहनाज ने बोला था कि हमारी बोरियाँ कम है और उनकी बोरियाँ कम साबित हुई और सिद्धार्थ वाली टीम यहाँ पे जीत गई क्योंकि उनकी बोरियाँ ज़्यादा है। अब पारस की टीम हार हार चुकी है तो उस, उनको ना एक बंदे को निकालना होता है जो उन्हें वीक लगता है। तो यहाँ पर पारस सबसे पहले माहिरा का नाम लेता है, वो माहिरा को निकालना चाहता है। यहाँ पे बात साफ है कि बात वीक की है तो माहिरा को कहता है चल तू तू है ना तू रेस्ट कर। अब वो रेस्ट करना इसलिए बोलता है माहिरा को क्योंकि वो वीक है। अब मायरा अपने आप को वीक कभी कहलाना नहीं चाहेगी, वो है वीक लेकिन वो कहलाना पसंद नहीं करेगी क्योंकि उसका ईगो हर्ट हो जाएगा यहाँ पे। अब पारस को भी पता है यार कि शहनाज का दिमाग बहुत अच्छे से चलता है Task में, वो अपना हंड्रेड परसेंट देती है Task में, वो बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, उसने हर Task में अपना हंड्रेड परसेंट दिया है। इसलिए पारस सबसे पहले माहिरा का नाम लेता है जब वीक बंदे की बात आती है। लेकिन माहिरा का ईगो हर्ट होता है, वो चिल्लम चिल्ली करने लगती है, नाराज़ होती है और अंदर चले जाती है। अब हमारी प्यारी शहनाज वो कहती है कि अरे वो नाराज़ हो रही है, तू मेरा नाम ले ले, मुझे मेरा कर दे, मेरा कर दे। तो फिर पारस अनाउंसमेंट कर देता है और वो शहनाज को रेस्ट करने के लिए बोल देता है। और शहनाज का जो वो पोस्टर होता है उसे फाड़ना भी होता है, मतलब जो जिस बंदे को निकालेंगे उसका पोस्टर फाड़ेंगे। तो यहाँ पे शहनाज का पोस्टर फाड़ दिया जाता है। अब ये सब कुछ देख रहा था सिद्धार्थ, और सिद्धार्थ बिल्कुल नहीं चाहता था कि शहनाज इस तरह से वीक कही जाए या उसका पोस्टर इस तरह से फाड़ा जाए, क्योंकि शहनाज बहुत स्ट्रांग है यार और सिद्धार्थ को पता है कि शहनाज Task में अपना हंड्रेड परसेंट देती है। वो नहीं चाहता था कि माहिरा के लिए शहनाज खुद का मतलब पोस्टर फड़वा दे, खुद का नाम अनाउंस करवा दे। तो ये चीज़ सिद्धार्थ नहीं देख पा रहा था। उसके बाद अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे माहिरा मैडम नाराज़ होके बैठी है और जैसे ही पारस अंदर आता है तो वो कहती है कि तूने मेरा नाम कैसे लिया, मैंने तो सोचा भी नहीं था कि तू मुझे वीक समझता है, तेरे जहन में मेरा नाम है। तो यहाँ पे पारस अपनी सफाई दे रहा होता है और <laughs> सिद्धार्थ हंसता है और सिद्धार्थ हंसता है तो माहिरा मैडम और भी ज़्यादा चिढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा चिढ़ जाती है। और यहाँ पे माहिरा ना शहनाज से बोलती है कि जब उसने मेरा नाम ले लिया था तो फिर पोस्टर मेरा क्यों नहीं फाड़ा। तो शहनाज कहती क्यों फाड़ेगा तेरा, तेरा क्यों फाड़ेगा? तो शहनाज कहती है तेरा क्यों फाड़ेगा, वो तो मेरा ही नाम अनाउंस करने वाला था, उसने बोला था कि माहिरा को रखना है और मेरा नाम उसने अनाउंस कर दिया। यहाँ पे शहनाज कितनी अच्छी है यार, शहनाज जैसा कोई हो ही नहीं सकता, इतना अच्छा दिल। हालांकि वो माहिरा पारस की असलियत भी बहुत अच्छे से जानती, फिर भी उनके लिए Task में ये सब करने के लिए तैयार है और बता भी नहीं रही है कि पारस तेरा नाम लेने वाला था लेकिन मैंने बोला। तो ये मतलब ऐसा कोई हो ही नहीं सकता और उसकी अच्छाई को समझने वाला कोई है ही नहीं इस घर में सिद्धार्थ को छोड़कर। और सिद्धार्थ ये चीज़ बर्दाश्त नहीं कर पाता कि शहनाज इस तरह से कुर्बानी Task में माहिरा के लिए दे क्यों रही है। तो शहनाज यहाँ पे बोलती है कि नहीं नहीं वो तेरे को ही रखना चाहता था इसलिए उसने मेरा नाम लिया और मेरा फाड़ा। तो सिद्धार्थ कहता है झूठ क्यों बोल रही है बे, तूने ही तो बोला था उससे कि इसको रहने दे और मेरा फाड़ दे, सच बताना माहिरा को। तो शहनाज बोलती है क्या सच बताऊँ। तो सिद्धार्थ बोलता है कि तू सच बता कि वो माहिरा को निकालने वाला था लेकिन तूने बोला कि मेरा कर दे इसलिए तेरा फाड़ा। तो माहिरा का ईगो और भी ज़्यादा हर्ट हो जाता है और वो इतनी बदतमीज़ है ना यार, हमेशा सलीके और तमीज़ की बात करती है लेकिन खुद में वो चीज़ें बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पे वो शूज़ दिखा रही होती है सिद्धार्थ और शहनाज को ये अच्छा नहीं लगता। माहिरा सिद्धार्थ को शूज़ दिखा रही है और ये चीज़ शहनाज को बहुत बुरी लगती है। शहनाज कहती है ऐसा मत कर यार, उसको शूज़ क्यों दिखा रही है, चल अच्छा दिखाना ही है तो फिर अच्छे से दिखाओ। शहनाज सामने से हट जाती है और कहती कि चल अच्छे से दिखा, तू इसको शूज़ दिखा रही है ना तो फिर अच्छे से दिखा। <laughs> मतलब शहनाज भी यार फुल फुल दिमाग से खेलती है। तो यहाँ पे माहिरा कहती है मैं कहाँ दिखा रही हूँ, किसको दिखा रही हूँ। तो शहनाज फिर से बोलती है बोल देना अगर दिखा रही है तो खुल के बोल कि मैं शूज़ दिखा रही हूँ। तो भाई यही है कि शहनाज को बुरा लग रहा है जब सिद्धार्थ को माहिरा शूज़ दिखा रही है, और सिद्धार्थ को बुरा लगा जब शहनाज ने Task में माहिरा के लिए कुर्बानी दी। तो क्यों इफ़ेक्ट हो रहा है यार इन दोनों को एक दूसरे से? ये दोनों तो अभी बात भी नहीं कर रहे ना, दोनों एक दूसरे को हर्ट कर रहे हैं, हर्ट हो रहे हैं एक दूसरे से, लेकिन उसके बाद भी इन दोनों के साथ जब जब कोई तीसरा आके गलत चीज़ करता है ना तो इन दोनों को बुरा लगता है, क्योंकि इन दोनों के दिल में फीलिंग्स है एक दूसरे के लिए।
सिद्धार्थ के दिल में तो प्यार वाली फीलिंग्स है, शहनाज भी अभी उन फीलिंग्स को महसूस कर रही है और उसे पसंद नहीं है यार कि सिद्धार्थ के साथ कोई इस तरह करे और सिद्धार्थ को पसंद नहीं है कि शहनाज के साथ इस तरह से इस घर में कुछ भी गलत हो, चाहे वो टास्क में ही क्यों ना हो। तो ये प्यार नहीं तो और क्या है यार, एक दूसरे के लिए फीलिंग्स नहीं तो क्या है। और ये सब चीज़ें धीरे धीरे और ज़्यादा बढ़ेगी आगे। और अभी भले ये दोनों बात नहीं कर रहे, लेकिन इन दोनों का खूबसूरत सा फर्स्ट पैचअप भी बहुत जल्द आने वाला है, जिसकी क्लिप मैं आगे डिकोड करूंगी। हमेशा माहिरा टारगेट करती है सिद्धार्थ को, चाहे लैडर वाला टास्क हो या फिर ये बोरी वाला, उसकी एक ही आदत है सिद्धार्थ को टारगेट करना और ये चीज़ें और भी आगे बढ़ेगी। यहाँ पे माहिरा नाराज़ हो चुकी है और पारस उसे मनाने आता है। अब पारस को पता है कि माहिरा हमेशा सिद्धार्थ को टारगेट करता करती है, तो वो सिद्धार्थ को पहले नीचे गिराएगा, उसके बारे में गलत बोलेगा, तभी तो माहिरा खुश होगी ना। और माहिरा को खुश करने के लिए वो सिद्धार्थ के लिए बहुत गलत गलत यहाँ पे बोलता है कि वो तो है ही ऐसा, वो तो है ही ऐसा, टास्क जीतने से कोई विनर नहीं हो जाता, वो तो है ही ऐसा। तो सिद्धार्थ वॉशरूम एरिया में ही होता है और ये बात पता होती है पारस को, जानबूझ के ये हरकत करता है। अब वॉशरूम से आता है सिद्धार्थ और हंसता है, उससे उसे भी चिढ़ मची हुई थी माहिरा से। तो माहिरा कहती है रुक जा रुक जा, ये तो मटर वाली आंटी है। यार मटर वाली आंटी, जनानी, लड़कियां, इनकी टीम है कैसी यार, पारस माहिरा ये लोग कैस, कैसी सोच रखते हैं, औरतों के बारे में कितना गलत सोचते हैं। चलो पारस तो पारस, यहाँ माहिरा भी कम नहीं है। वो मटर वाली आंटी बोलती है सिद्धार्थ को, आखिर इसका क्या मतलब है यार। लेकिन वही है ना कि नीच सोच के साथ ये लोग गेम खेलेंगे तो इनका हाल वही होगा। तो यहाँ पर अब यहाँ पे पारस और ज़्यादा इरिटेट करता है सिद्धार्थ को। वो कहता है टास्क जीतने से ना कोई बिग बॉस नहीं जीत लेता, देखना बिग बॉस तो मैं ही जीतूंगा, ट्रॉफी तो मैं ही ले जाऊंगा। तो सिद्धार्थ बोलता है अच्छा तुझे पहले से पता है। तो सिद्धार्थ को बोलता है पारस कि हाँ मेरी मौसी का लौंडा है ना बिग बॉस, इसलिए मुझे पहले से पता है। तो सिद्धार्थ कहता है अच्छा अच्छा, तो गोद में कब तक लेके रखेगा, कब तक स्टेपनी बना के रखेगा। तो यहाँ पे सिद्धार्थ बात कर रहा होता है माहिरा की, लेकिन पारस है ना इस चीज़ को, इस बात को किसी और ही मोड़ में ले जाएगा और वो मोड़ क्या होगा और शहनाज इस चीज़ से कैसे इफ़ेक्ट होगी, ये सब मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी गाइज नेक्स्ट वीडियो में। तो आज अभी ये वीडियो आपको कैसा लगा comment करके मुझे बता, ज़रूर बताइएगा और इन मोमेंट्स पर मेरी डिकोडिंग अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच पाएंगी जल्द से जल्द। Thanks for watching guys.